नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Learno like X Y Z में। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं दो और तीन संख्याओं के गुणा के आसान सी ट्रिक के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर हम दो तथा तीन संख्याओं के गुणा की जो सिंपल tricks होती हैं उस tricks के बारे में सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस tricks को सीखने के लिए सबसे पहले हम जैसे एक दो अंकों की संख्या लेते हैं, देखते हैं कि जैसे हमारे पास दो अंकों की संख्या इस प्रकार से है। ये मैंने एक दो अंकों की संख्या लिखी और इन दो अंकों की संख्या को हमें ट्रिक से मल्टीप्लाई करना है। तो किस प्रकार से करते हैं, सबसे पहले इस वाले जो ऊपर वाले और नीचे वाले नंबर्स हैं इनको हम मल्टीप्लाई करते हैं, इनको गुणा करते हैं। उसके बाद में इस tricks में क्या करते हैं, हम यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, अर्थात इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं और इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं। उसके बाद में हम क्या करते हैं, फिर से ऊर्ध्व गुणा करते हैं। यहाँ पर जो लास्ट वाले जो digits हैं इनको मल्टीप्लाई करते हैं। इस प्रकार से ये tricks हम काम में लेते हैं। तो चलिए इसके लिए हम एक एग्जाम्पल्स लेते हैं। जैसे हमें मल्टीप्लाई करना है तैंतीस को इकतीस से, तैंतीस गुना इकतीस, इनको हमें मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ऊर्ध्व गुणा करते हैं, अर्थात सबसे पहले हम यहाँ पर गुणा करते हैं तीन को एक से, ऊपर नीचे वाले अंकों को गुणा करते हैं। तो तीन को एक से गुणा करेंगे तो हमारा आएगा तीन एकम तीन। उसके बाद में हम यहाँ पर करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, इस तीन को करेंगे इस एक से और इस तीन को करेंगे इस तीन से। तो तीन एकम तीन एकम तीन और तीन को तीन से करेंगे तो तीन तिये नौ, अर्थात हमारा नौ और तीन आ गया कितना, बारह है। तो बारह का हम लगाएंगे दो और हासिल जो हमारी आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, वन। कैरी हमारी कितनी आ जाएगी, वन। उसके बाद हम क्या करते हैं, फिर से यहाँ पर ऊर्ध्व गुणा करते हैं, अर्थात जो लास्ट वाले नंबर्स हैं इस तीन को मल्टीप्लाई करते हैं इस तीन से। तो तीन तिया हमारा आएगा नौ और नौ और एक हमारी हासिल थी तो नौ और एक हमारा हो जाएगा दस। इस प्रकार से हमारा आंसर आएगा एक हज़ार तेईस।
ठीक है, इस प्रकार से हम दो अंकों की संख्याओं को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि तीन अंकों की संख्याओं को इस tricks के द्वारा कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं।